Hello friends, welcome to Agri Empire. I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो देखो यहाँ पर आज आपको बताऊंगा नानाजी देशमुख जो आपका एडिट में यहाँ पर अभी स्पॉट काउंसलिंग होने वाली ना, सीधे मुद्दे की बात पे आते हैं। स्पॉट काउंसलिंग में जितनी आपकी सीट वैकेंट है, किस कॉलेज में कितनी सीट वैकेंट है, आपकी बहुत दिनों से यहाँ पर जो है अ, मांग आ रही थी कि सर ये बताइए कि किस कॉलेज में कितनी सीट बाकी हैं, कौन सी कैटेगरी की कितनी सीट बाकी हैं। तो आज के इस वीडियो में यही बात करेंगे। पूरा पीडीएफ मेरे पास रखा है, कौन सी कॉलेज में कितनी सीट बाकी है, ठीक है, कौन से यूनिवर्सिटी में बाकी है, प्राइवेट में, अ, क्या आप फिर से जाकर जिन स्टूडेंट को कॉलेज मिल गया है वो फिर से जाएंगे और स्पॉट राउंड में क्या फिर से कॉलेज परिवर्तन करा सकते हैं, ये आपका डाउट क्लियर करूंगा। क्या आपको पेमेंट सीट मिली है और आप फिर से फ्री सीट में जाना चाहें तो स्पॉट काउंसलिंग में आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं क्या, ये सारे डाउट्स हैं आपके, वो आपके क्लियर कर दूंगा। इस पीडीएफ में आपको हर एक चीज़ मिल जाएगी, ठीक है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना और अपने दोस्तों के साथ भी ये वीडियो शेयर कर दो और लाइक जरूर कर देना। लाइक नहीं किया है तो मैं अभी दो मिनट रुक जाता हूँ, आप लाइक कीजिए, उसके बाद ये वीडियो देखना, ठीक है, क्योंकि आपको हर एक चीज़ें यहाँ पर मिलने वाली, ये मेरी गारंटी है। आप देखो, अ, पहले हम गवर्नमेंट कॉलेज की बात कर लेते हैं, कितनी कॉलेज गवर्नमेंट कॉलेज में फ्री सीट की बात कर लेते हैं, ठीक है, कितनी सीटें आपकी टोटल यहाँ पर वैकेंट हैं। गवर्नमेंट कॉलेज में आपकी फ्री सीट की बात करें, टोटल आपकी बत्तीस सीटें आप वैकेंट हैं। यहाँ पर आप देखो टोटल आपका हुआ है बत्तीस सीटें, ठीक है। बाकी यहाँ पर थर्टी टू आपकी टोटल फ्री सीट है, किसमें, गवर्नमेंट में। अब यहाँ पर एक एक कॉलेज की बात कर लेते हैं, कौन से कॉलेज में कौन सी कैटेगरी की कितनी सीट खाली है। सबसे पहले आप देखो एनिमल हस्बेंड्री डिप्लोमा जबलपुर महाविद्यालय में तो देखो तो अनारक्षित यानी कि जनरल की फीमेल है ना, उसकी दो सीटें हैं, मेल की सीटें नहीं है यहाँ पर, ठीक है। एससी की फीमेल ना मेल कोई की भी सीटें नहीं है, एसटी की फीमेल और मेल दोनों के लिए यहाँ पर सीट नहीं है जबलपुर में, ठीक है। और यहाँ पर ओबीसी के लिए भी सीट नहीं है और ईडब्ल्यूएस के लिए भी सीट नहीं है। सिर्फ यहाँ पर क्या है, दो सीट वैकेंट हैं कुल। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर कुल सीटें आपको दिखा रहा है दो सीट, वो भी किसके लिए है, जनरल की फीमेल के लिए दो सीट बाकी है ना, ये आपको ध्यान रखना है। आप समझ में आ गए जन-, जबलपुर में कितनी सीटें हैं, सिर्फ जनरल की आपकी दो सीट बाकी हैं, वो भी फीमेल की। अब यहाँ पर बता दूं, अगर जनरल की दो फीमेल यहाँ पर नहीं आती तो हो सकता है ओबीसी की फीमेल को यहाँ पर एडमिशन मिल जाए। अगर ओबीसी की फीमेल नहीं आती तो हो सकता है एसटी की फीमेल को यहाँ एडमिशन मिल जाए। एसटी की नहीं आती तो एससी की फीमेल को यहाँ पर एडमिशन मिल सकता है। ये बात आपको ध्यान रखना है ना। अगर वो जनरल की गर्ल वहाँ पर उपलब्ध नहीं है तो आपकी दूसरी कैटेगरी की गर्ल को इस सीट पर एडमिशन दे दिया जाएगा। अब बात करते हैं एनिमल हस्बेंड्री डिप्लोमा महू की, ठीक है। ये फ्री सीट में बात कर रहे हैं और गवर्नमेंट कॉलेज की बात कर रहे हैं, ध्यान रखना है ना। यहाँ पर आपकी टोटल पाँच सीट है वैकेंट है, आप देख सकते हो, ठीक है।
सबसे ज़्यादा यहाँ पर कौन से कॉलेज में वैकेंट है वो भी बताऊंगा। अभी फ़िलहाल देखो महू में आपकी टोटल पाँच सीटें वैकेंट हैं, ठीक है। आपकी ई डब्ल्यू एस की दो सीट है मेल की और ई डब्ल्यू एस फीमेल के दो सीट वैकेंट है ना, और जनरल की फीमेल की एक सीट वैकेंट है। बाकी कोई भी कैटेगरी की फीमेल, कोई भी कैटेगरी की सीट यहाँ पर वैकेंट नहीं है आपकी, ठीक है। जनरल की एक सीट वैकेंट है, जनरल फीमेल की एक सीट वैकेंट है और E W S male and female की दोनों की ही दो दो सीट वैकेंट है। टोटल पाँच सीटें आपकी ये वैकेंट हो जाती हैं, है ना, महू में। ध्यान रखना, ये महू का समझ में आ गया। अब रीवा की बात करते हैं। रीवा में सिर्फ एक सीट वैकेंट है, वो भी किसकी है, एसटी फीमेल की वैकेंट है ना, एसटी फीमेल की वैकेंट है, सिर्फ एक ही सीट वैकेंट है वो भी। अब यहाँ पर बात करते हैं भोपाल की, एनिमल हस्बेंड्री डिप्लोमा महाविद्यालय भोपाल की बात करें तो यहाँ पर सिर्फ तीन सीटें वैकेंट है, आप देख सकते हो, ठीक है। किसकी है, एक जनरल फीमेल की एक वैकेंट है, एक है देखो आप यहाँ पर ओबीसी फीमेल की, ठीक है, ओबीसी फीमेल की एक सीट वैकेंट है और यहाँ पर ईडब्ल्यूएस मेल की एक सीट वैकेंट है। ध्यान रखना, कॉपी में नोट कर लेना, या फिर आपको ये नोट मतलब ये, ये पीडीएफ पूरी चाहिए ना तो आप क्या करना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना, वहाँ Telegram group की लिंक मिल जाएगी और WhatsApp GROUP की लिंक मिल जाएगी, वहाँ पर ज्वाइन हो जाना, तो ये पीडीएफ वहाँ पर सेंड कर दूंगा आप लोगों को, ठीक है। और लाइक अभी तक नहीं किया है, वीडियो देख रहे हो तो लाइक ज़रूर कर देना मेरे दोस्त, आपको पता नहीं है बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है आपके लिए इस वीडियो बनाने में, ठीक है। तो लाइक ज़रूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी ये वीडियो शेयर कर दो। तो हम कहाँ पहुँच गए थे, भोपाल में पहुँच गए थे, ठीक है। आपको पता चल गया ना, भोपाल में ई डब्ल्यू एस की मेल की एक सीट है और ओबीसी फीमेल की एक सीट है और आपका यूजी यानी कि अनरिजर्व्ड गर्ल की यहाँ पर फीमेल की एक सीट है ना, टोटल तीन सीट है। मुरैना में आपकी इक्कीस सीटें हैं, बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर बड़ा वैकेंट है, ठीक है। आप देख सकते हो मुरैना में कितनी सीट टोटल हैं, इक्कीस सीटें वैकेंट है आपकी मुरैना में। खाली पूरा आज फिफ्टी सिक्सटी परसेंट तो यहाँ पर मुरैना में ही टोटल सीटें खाली हैं। इतना बेकार है क्या मुरैना, यहाँ पर कोई एडमिशन नहीं लेना चाहता क्या ऐसा, इसलिए तो यहाँ पर इतनी वैकेंट है। बाकी कॉलेज कोई बेकार नहीं रहता, सारे अच्छे हैं, बाकी यहाँ पर कुछ होगा इसलिए यहाँ पर जो है वैकेंट है इतनी सारी सीटें, है ना। अब कौन सी कैटेगरी की कितनी सीटें वैकेंट है यहाँ पर आपको बता देता हूँ। यहाँ पर जनरल गर्ल की यहाँ पर सिक्स सीटें वैकेंट हैं और एस टी मेल की सिक्स सीटें वैकेंट है। फीमेल की बात करें तो एक सीट है एस टी फीमेल की, और ओबीसी फीमेल की बात करूं तो उसके लिए दो सीटें यहाँ पर वैकेंट हैं और ईडब्ल्यूएस मेल की यहाँ पर दो चार सीटें वैकेंट है और ईडब्ल्यूएस फीमेल की दो सीटें वैकेंट है। ऐसे करके आपकी टोटल यहाँ पर ट्वेंटी वन सीटें आपकी वैकेंट है किसमें, मुरैना कॉलेज में। एनिमल हस्बेंड्री डिप्लोमा महाविद्यालय मुरैना में आपकी टोटल इक्कीस यहाँ पर एस इस प्रकार यहाँ पर मिलाकर आपकी टोटल सीटें वैकेंट हैं। ये फ्री सीट की बात कर रहे हैं ना, पेमेंट सीट की भी बात करेंगे इन्हीं कॉलेजेस में, पेमेंट सीट में कितनी बाकी है ये भी बात करेंगे, बाकी फ्री सीट का आप समझ लो। वीडियो हो सकता है लॉन्ग हो जाए क्योंकि आपको हर एक चीज़ यहाँ पर समझाते चल रहा हूँ, ठीक है।
टोटल आपकी फ्री सीट बाकी कितनी गवर्नमेंट कॉलेज में? बत्तीस सीटें आपकी बाकी हैं टोटल, ठीक है। किसमें? गवर्नमेंट कॉलेज में फ्री सीट में। अब पेमेंट सीट की बात कर लेते हैं, गवर्नमेंट कॉलेज में ही है ना। पेमेंट सीट में कितनी बाकी है आपकी गवर्नमेंट कॉलेज में? तो 43 आपकी बाकी हैं, ये आपको ध्यान रखना है। टोटल आप कर लेना 32 एंड 43 आपका कितनी होती है आप देख लीजिए, ठीक है, 75 है ना, सही जोड़ा ना मैंने? हाँ बिल्कुल सही जोड़ा है। 75 आपकी गवर्नमेंट कॉलेज में है, सिर्फ फ्री और पेमेंट मिलाकर है ना। तो आप ज़रूर पार्टिसिपेट करना स्पॉट राउंड में, आपका सिलेक्शन हो जाएगा कहीं ना कहीं, बिल्कुल यहाँ पर 100% आपका सिलेक्शन होने वाला है, ठीक है, देख लेना। अब यहाँ पर पेमेंट सीट की बात कर लेते हैं, तो आप देखो जबलपुर में बात करते हैं पेमेंट सीट की, तो यहाँ पर पेमेंट सीट की बाकी हैं। आप देखो हर एक कैटेगरी में लगभग एक एक दो दो सीटें बाकी हैं। जनरल फीमेल की एक सीट बाकी जबलपुर में पेमेंट सीट में, ठीक है। एससी फीमेल की बाकी है, है ना, एक, और एसटी मेल की बात करूँ तो दो सीटें वैकेंट हैं, और ओबीसी मेल की भी एक सीट वैकेंट है, और ओबीसी फीमेल की भी एक सीट वैकेंट है पेमेंट सीट में, है ना, और ईडब्ल्यूएस फीमेल की एक सीट वैकेंट है, यानी कि लगभग टोटल आपकी सात सीटें यहाँ पर वैकेंट है जबलपुर में, है ना, पेमेंट सीट के लिए। महू की बात करें तो टोटल सात सीटें वैकेंट हैं। इसको आप जूम करके यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले लो, मैं इसको यहाँ पर जूम कर देता हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले लो, देख लेना इसको, एक एक बताऊंगा तो बहुत ज़्यादा टाइम हो जाएगा। आपको मैं सिर्फ टोटल बताता हूँ, आगे भी बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बातें हैं, अगर इन्हीं को करते रहूँगा तो वो बातें छूट सकती हैं वीडियो में, है ना, इसलिए वहाँ पर बताऊँगा। बहुत लंबा वीडियो मैं नहीं चाहता कि आपको बन जाए, क्योंकि लंबा वीडियो होने पर आप लोग नहीं देखते हो, है ना। अब यहाँ पर निजी यानी कि प्राइवेट कॉलेजेस की बात कर लेते हैं, तो लगभग यहाँ पर देखो आप प्राइवेट कॉलेज में सीट का आवंटन, है ना, यानी कि यहाँ पर फ्री और पेमेंट दोनों ही सीटें दे दिया गया है, अलग-अलग कॉलम, कॉलम नहीं बनाए गए हैं यहाँ पर, ठीक है, यूनिवर्सिटी के द्वारा। आप यहाँ पर देखो कुल आपकी कितनी सीटें वैकेंट हैं, यहाँ पर आप खुद प्लस कर लेना, बहुत ज़्यादा यहाँ पर सीटें आपकी वैकेंट हैं, ठीक है। देखो यहाँ पर कितनी है, अभी आपकी बात करें ग्वालियर में, ठीक है, ग्वालियर में आपकी बात करें तो फ्री सीट में आपकी वैकेंट है बयालीस, ठीक है, ग्वालियर प्राइवेट कॉलेज है ना, और पेमेंट सीट में बात करें तो सत्रह आपकी वैकेंट है, है ना, और आपकी फ्री सीट में बात करें किसमें, हरदा में, तो इकतालीस, और पेमेंट सीट की बात करें तो तेरह, ठीक है। और यहाँ पर ऑक्सफोर्ड इंदौर की बात करें तो अभी छब्बीस यहाँ पर सीटें वैकेंट हैं, ठीक है, किसमें, फ्री में, पेमेंट में ग्यारह सीटें वैकेंट हैं। और यहाँ पर देखो मध्य प्रदेश बड़वानी यहाँ पर बात करें तो चौंतीस यहाँ पर फ्री सीट वैकेंट हैं और चौदह यहाँ पर पेमेंट सीट वैकेंट है। मतलब यहाँ पर प्राइवेट कॉलेजेस में आप एक गौर करोगे ना तो यहाँ पर फ्री सीट से ज़्यादा, पेमेंट सीट से ज़्यादा फ्री सीट वैकेंट है, है ना। आप देखो यहाँ पर ग्वालियर में भी देखो बयालीस सीट वैकेंट है, बल्कि फ्री में है ना, और पेमेंट में सत्रह सिर्फ वैकेंट है। और आप देखो हरदा में देखो तो इकतालीस सीटें आपकी वैकेंट हैं फ्री में, और पेमेंट में सिर्फ तेरह वैकेंट हैं। और आप देखो इंदौर में आप छब्बीस सीटें वैकेंट हैं आपकी फ्री में, तो पेमेंट में सिर्फ ग्यारह सीटें वैकेंट हैं। आप यहाँ पर देखो बड़वानी में देखोगे तो चौंतीस सीटें आपकी यानी कि थर्टी फोर सीटें आपकी फ्री हैं और चौदह सीटें आपकी पेमेंट है ना, यानी कि पेमेंट से ज़्यादा फ्री है आपकी। किसमें फ्री सीटें वैकेंट है, किसमें? प्राइवेट कॉलेजेस में। आप देख सकते हो यहाँ पर लगभग सौ से ज़्यादा, यहाँ पर सौ डेढ़ सौ से प्लस आपकी यहाँ पर फ्री और पेमेंट सीटें हैं आपकी, किसमें? प्राइवेट कॉलेज में। तो अगर आपको बताता हूँ, अगर आपकी कोई सी भी कैटेगरी से हो, अगर आपके 20 से अंक, 20 से ज़्यादा, 15 से भी कम अंक है ना, क्या बता रहा हूँ मैं, एक बार ध्यान रखना, 15 से भी कम अंक है, आप मैं कहता हूँ जनरल हो चाहे ओबीसी हो, ठीक है, जनरल की भी बात करूंगा चाहे ओबीसी की भी बात करूंगा, अदर कैटेगरी तो इससे इससे कम ही कट ऑफ जाएगा। अगर आप कोई भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो और आपके 15 प्लस अंक हैं या 15 से भी कम हैं, तो आप बिल्कुल स्पॉट राउंड में जाओ, वहाँ पर आपका सिलेक्शन 100% हो जाएगा, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। आपको कब जाना है, क्या करना है, वो सारी चीज़ें बताऊँगा, ठीक है। और यहाँ पर बात कर लेते हैं, एक कॉलेज हमारा मिस हो गया था, किसमें? विदिशा में। विदिशा में बात करें तो यहाँ पर तो रिकॉर्ड तोड़ यहाँ पर सीटें वैकेंट है आपकी। फ्री सीट में 73 सीटें आपकी वैकेंट हैं और पेमेंट सीट में सिर्फ 20 सीटें वैकेंट हैं, यानी कि आपकी पेमेंट से ज़्यादा तो फ्री सीट यहाँ पर वैकेंट है, है ना। आप देखो हर एक कैटेगरी में, हर एक जो है यहाँ पर वर्ग में आपकी सीटें वैकेंट है बहुत ज़्यादा। विदिशा में सबसे ज़्यादा यहाँ पर वैकेंट है ना प्राइवेट कॉलेज में। और वहाँ बात करें तो मुरैना गवर्नमेंट कॉलेज की बात करें तो मुरैना में सबसे ज़्यादा वैकेंट थी, यहाँ पर प्राइवेट में विदिशा में सबसे ज़्यादा वैकेंट है। तिहत्तर सीटें आपकी, 73 सीटें आपकी वैकेंट हैं किसमें, जो है विदिशा में फ्री सीट में। और पेमेंट सीट कितनी वैकेंट है? 20 सीट वैकेंट है, है ना। ये सारी चीज़ें हैं। अब यहाँ पर देखो छात्राओं द्वारा प्रवेश निरस्त किए जाने पर एक नोट यहाँ पर दिया गया है इनके द्वारा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लाइक नहीं किया वीडियो को लाइक कर दो, हर एक चीज़ें यहाँ पर बताऊंगा, ठीक है। यहाँ पर देखो, छात्राओं द्वारा प्रवेश निर, प्रवेश निरस्त कराए जाने पर वेबसाइट में प्रदर्शित रिक्त सीटों की संख्या में वृद्धि हो सकती है, यानी कि आपके लिए गुड न्यूज़ ही है ये एक प्रकार से, ठीक है। अगर बच्चे नहीं आते तो भी सीट खाली रहेंगी, तो हो सकता है नेक्स्ट राउंड भी आ जाए, कोई कंफर्म नहीं कर सकते, हो सकता है कि अगला चांस भी आपको मिल जाए कॉलेज मिलने का। बाकी मैं कहता हूँ जिन स्टूडेंट के कम से कम अंक भी हैं और वो डिप्लोमा लेना चाहते हैं तो बिल्कुल स्पॉट राउंड में जाएं, हर एक स्टूडेंट का यहाँ पर सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ गाइडलाइंस दिए हैं, कौन क्राइटेरिया है, क्या आपको करना है, ये देखो सारी चीज़ें बताऊंगा, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज़ आपको बता दूं, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे भी थे जिन्होंने यहाँ पर काउंसलिंग नहीं कराई थी, प्रेफरेंस लिस्ट कॉलेज की नहीं भरी थी, है ना, तो वो बच्चे भी एलिजिबल रहेंगे, ये आपको ध्यान रखना, उन्होंने यहाँ पर साफ-साफ मेंशन करके रखा है। जिन्होंने भोपाल द्वारा ऑनलाइन काउंसलिंग हेतु पंजीयन नहीं किया था अथवा पंजीयन किया था, समस्त अभ्यर्थी स्पॉट राउंड में सम्मिलित हो सकते हैं। यानी कि जिस, जिस स्टूडेंट ने प्रेफरेंस लिस्ट नहीं भी भरी थी वो भी यहाँ पर जो है काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। आपको ध्यान रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए कह रहा हूँ अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर कर दो ताकि उन्हें भी ये जो है इंपॉर्टेंट अपडेट मिल सके, ठीक है। आपको कब जाना है, स्पॉट राउंड कब से स्टार्ट है, आपको पता है 8 तारीख से आपको स्पॉट राउंड स्टार्ट है, मतलब 8 ही तारीख को आपका सारी चीज़ हो जाएगी। 8 तारीख को आपका पता चल जाएगा कि आपका सिलेक्शन हुआ कि नहीं हुआ। इन्होंने यहाँ पर डार्क जो है देखा, आप यहाँ पर लिखा है, देखो अभ्यर्थी जिन्होंने प्रथम एवं द्वितीय चरण में काउंसलिंग के द्वारा फ्री सीट में प्रवेश ले लिया है ना, ध्यान से देखना, फ्री सीट में प्रवेश ले लिया है, वे स्पॉट काउंसलिंग में फ्री से फ्री सीट में ही एक महाविद्यालय से अन्य विद्यालय में परिवर्तन हेतु काउंसलिंग में भाग लेने हेतु पात्र नहीं होंगे। यानी कि बहुत सारे स्टूडेंट मेरे से पूछ रहे थे क्या भैया हम ट्रांसफ़र ले सकते हैं क्या, यहाँ पर साफ-साफ मेंशन करके रखा है इन्होंने। अगर आपको फ्री सीट मिली है, जैसे कि किसी स्टूडेंट को यहाँ पर जबलपुर में, मुरैना में फ्री सीट मिल गई, ठीक है, मुरैना में फ्री सीट मिली और वो चाहे कि मैं स्पॉट काउंसलिंग में यहाँ पर पार्टिसिपेट करके जबलपुर में ही फ्री सीट में एडमिशन ले लूँ, तो वो नहीं ले पाएगा। यहाँ साफ साफ मेंशन करके रखा है। बाकी वो स्टूडेंट यहाँ पर एलिजिबल होंगे जिनको मुरैना में, मुरैना में क्या है, पेमेंट सीट मिली हो, बाकी उसे फ्री सीट में यहाँ पर जाना हो तो वो यहाँ पर एलिजिबल है, स्पॉट राउंड में अपना जो है पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अगर पेमेंट सीट से आपको फ्री सीट में अलॉट हो सकता है कॉलेज, है ना, तो ये बात आपको ध्यान रखना है। आपका यहाँ पर ट्रांसफ़र हो सकता है अगर आपको पेमेंट सीट मिली हो और आप फ्री सीट में जाना चाहते हो तो आप यहाँ पर भाग लें, तभी आप एलिजिबल रहेंगे। अगर आपको फ्री सीट मिल गई है और आप दूसरे कॉलेज में जाना चाहते हैं तो आप नहीं जा पाएंगे, ठीक है। यहाँ पर इन्होंने साफ-साफ मेंशन करके रखा है, ये बात आप ध्यान रखना। देखो और भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं इनके द्वारा दी गई हैं, ठीक है। एडिट में प्रवीणीय सूची प्रतीक्षता, प्रतीक्षा सूची के आधार पर सीट आवंटन किया जाएगा, यानी कि आपकी एडिट का जो है ना उसी रिजल्ट है ना उसके आधार पर यहाँ पर आपका जो है आवंटन यानी कि अलॉटमेंट दिया जाएगा। और यहाँ पर क्या लिखा है, मतलब न्यूनतम अंक सीमा नहीं है, न्यूनतम अंक सीमा निर्धारित नहीं की गई, क्योंकि इन्हें भी पता है बहुत ही कम CUT-OFF जाने वाला है, बहुत ही ज़्यादा कम, यहाँ पर 10 प्लस अंक आपका CUT-OFF जाएगा, ठीक है। इतने कम अंक में भी ये न्यूनतम क्या ही अंक देंगे, इसलिए कोई भी स्टूडेंट यहाँ पर जाकर पार्टिसिपेट करता, कर सकता है, चाहे वो स्टूडेंट के यहाँ पर प्लस वन ही क्यों ना आए हों, ठीक है, वो पार्टिसिपेट कर सकता है। ये बात आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पर कुछ और इम्पोर्टेंट बातें आपके लिए दी गई हैं, ठीक है। मतलब आपका एडमिशन हो जाता है तो आपको वहाँ से एक डेट दी जाएगी कि इस दिन आपको अपनी फ़ीस जाकर जमा करनी है, तो आपको उसी दिन अपनी फ़ीस जमा करनी पड़ेगी, नहीं तो आपका जो है एडमिशन कैंसिल कर दिया जाएगा। ये बात आपको ध्यान रखनी है। आपका एडमिशन हुआ, वहाँ से आप पूछिए कि हमें सर हम किस दिन अपनी फ़ीस जाके पेमेंट करें, यहाँ पर लाएँ, तो आपको उसी दिन जो है पेमेंट करना पड़ेगा जिस दिन वो बताएंगे, नहीं तो आपकी सीट कैंसिल कर दी जाएगी। ये यहाँ पर इन्होंने साफ-साफ मेंशन करके रखा है। फ्री सीट और पेमेंट सीट की आपकी कितनी शुल्क लगती है आप देख सकते हो, फीस स्ट्रक्चर दिया है, इसकी लिंक जो है आपको मैंने कई वीडियो में बताया है, ये स्क्रीनशॉट लेना आपको नहीं पता है तो, है ना। अब यहाँ पर देखते हैं, देखो इंपॉर्टेंट बात है, ये थोड़ी सी फनी भी है, बाकी इंपॉर्टेंट भी है। विश्वविद्यालय में समस्त प्रवेश मेरिट के आधार पर ही किए जाते हैं। प्रवेश प्रक्रिया में किसी एजेंट या बाहरी व्यक्ति का कोई हस्तक्षेप नहीं रहता। समझ रहे हो मैं क्या कहना चाहता हूँ, ठीक है। किसी भी प्रक्रिया, प्रवेश प्रक्रिया में किसी भी एजेंट या बाहरी व्यक्ति, है ना, ये देखो इसको मैं डार्क कर देता हूँ, एजेंट या बाहरी व्यक्ति का कोई हस्तक्षेप नहीं रहता है, नहीं हस्तक्षेप नहीं है, ठीक है। ये आप ध्यान रखना। बारहवें पॉइंट में, सबसे लास्ट पॉइंट में डार्क कर दिया गया है इनको, ठीक है, आप देख लेना।
और आई होप आप समझ गए होंगे। वीडियो को लाइक नहीं किया अभी तक तो लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दिया है बहुत अच्छी बात है, अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कर देना है वीडियो और उन्हें भी ये क्योंकि अपडेट मिलना चाहिए, ठीक है। और आपको कौन से डाउट्स हैं आपके कमेंट कर देना, वहाँ पर मैं आपके कमेंट का रिप्लाई दे दूंगा। मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ।